भारत के उत्राखंड राज्य के गडवाल क्षेत्र में जन्में पले पड़े, डॉक्टर राम प्रसाद भट ने पहाडों के बीहड और जटिल जीवन में जीते हुए, वहां की भाषा संस्कृती और भुगोल से अपनी जुडाव को ना केवल अपनी जीवन की दिशा बनाय बलकि उसे ग्लोबल प्लेटफॉर्म से भी जोड़ा। 1996 में बेट, 1999 में एमे और 2006 में हेमवती नंदन बहुगुणा गडवाल विश्वित्याले से टेहरी बांद के डूब क्षेत्र के लोग गीतों का सांस्कृतिक अध्यन एक बहुती अनोखे विश्य में शोध किया। अप्रेल 2000 से मार्च 2002 तक म्यूस्टर विश्वित्याले और अप्रेल 2002 से मार्च 2003 तक लाइब्जिग विश्वित्याले जर्मनी में हिंदी का अध्यापन किया। अप्रेल 2003 से आज तक डॉक्टर राम प्रसाद भच हैंबर्ग विश्वित्याले में हिंदी भाषा एवं साहित्य, भारती समाज एवं संस्कृति, हिंदु धर्म और इतिहास का अध्यापन कर रहे हैं। वेहंबर्ग विश्वित्याले के भारत विद्या विभाग में, Reader in Modern Indology and Senior Research Associate के पद्ध पर कारे रहत हैं। इनके शोद के प्रमुग विशे हैं, हिंदी भाषा एवं साहित्य में समाज, भारती लोग साहित्य, Hybrid Language of North Indian Youths, हिंदी व्याकरणिक परंपरा का इतिहास, योरोप में हिंदी का इतिहास, एवं प्रवासी हिंदी साहित्य। इसके साथ ही वे हिंदी से जर्मन अनुवाद के काम से भी जुड़े में हैं, उनके अध्यापन और शोद के मूल में संस्कृतियों और सब्वेताओं का अंतर संबंध है। आज कल डॉक्टर राम प्रसाद भट कुछ प्रमुक्षोद परियोजनों पर काम कर रहे हैं, जैसे History of Hindi Grammatical Tradition, Spoken Hindi, Beginners and Intermediate, Great Tradition and Little Tradition, The Cultural Tradition of Central Himalaya। डॉक्टर भट अपने विभाग में आधुनिक भारत विद्या के स्टूडेंट कांसलर हैं और हैंबर्ग विश्य विद्याले के एशिया अफ्रीका संस्थान की प्रबंधत समीति के सदस्य हैं। उन्हें उनकी हिंदी सेवा के लिए 2018 में मद्धिप्रदेश सरकार ने निर्मल वर्मा पुरसकार से समानित किया है। आज मन के मौसम यूट्यूब चैनल में हैंबर्ग से हमारे साथ जूड़ रहे हैं डॉक्टर राम प्रसाद भठ। बहुत स्वाधत है रगसाब आपका नमस्कार। जी नमस्कार। आपका भिनंदन। जी तो डॉक्टर राम प्रसाद भठ जी शुरू से आपका रुजान भाषा साहित्य संस्कृति भुगोल और सबेता के बीच से विक्सित हो रहे अंचुए पहलूं को सामने लाने में रहा है। तो सबसे पहले हम जानना चाहेंगे हैंबर्ग विश्व विद्याले के भारती एवं तिबती संस्कृति एवं इतियात विभाग और एशिया अफ्रीका संस्थान सकल्टी ऑफ यूमेनिटीज में आप शिक्षण कर रहे हैं। तो कुछ उसके बारे में उसका कुछ परिके दें। जी, दन्यवाद, हाँ ये मारा संस्थान है वो वास्तम में उसका भारत विद्या के नाम से जाना जाता है, इंडोलोजी के नाम से। आजकर साफ एशन स्टडीज भी कहते हैं, वो एक नया टर्म है जो अमेरिका में क्वाइन किया गया था, लगवग सिक्स्टीज में ही उसका प्रिचलन जादा हुआ, अभी जर्मनी में वो आया नहीं, अब दीरे दीरे वो आ रहा, लेकिनों सिर्फ भारत विद्या के अतलब, इंडौलाजी का, और जर्मनी, आपको मालूम होगा कि जर्मनी तो इंडौलाजी के लिए जाना, तप्छे दिक इंडौलाजी के सुमस्तान लगता है कि जर्मनी में ही है, और यहीं से बहुत जो 17 ए 17 ट्रेंड होके जाते हैं, दुनिया में प्रोफेसर्स बनते है बहुत जगह आपको ऐसे लोग मिलेंगे जहां तरह सुष्थान की बात है हमारे सुष्थान व्लासन है थे भी पुराना है यह हमारे सुष्थान की स्थापना हुई थी 1904 में और जब से यहां पर संस्कृत पढ़ाई जाने लगी और हमारे विश्विद्याले की स्थापना ह अभी 1919 में अंबर्ग विश्विद्याले और 1922 से आप लोगों को भारत में सुनका शाय ताज्यव होगा 1921 और 1922 पे यहां पर हिंदी भी पढ़ाई जाने लगी और जिस पद पर मैं हूँ आज यह पद 1922 में इसको क्रिएट कर दिया गया तो हमारे लिए तो सुष्वाजी की बात है हम मना भी चुके हैं अपना सुष्वा गर्स और काफी काम होता है यहां पर दूसरी बात यह ह हमारत पढ़ाई होती है वह अलग उलग तरा यह आशिपगी आंध मैं घर की मीद्रेक वह वह संस्क्रिट का है यहां पर मुख्या यह हैं कि अगर आप आप यह एंपर्णना चाहते है कोई भी शाप्र शाथन्य स्वाख्यकित यह चाती है तो हम अमारि शिरूल लेबल उपर से शुरू कर सकते हैं उनको वो चीजें नहीं करनी पड़ेंगी जो आम तोर पर एक विदेश्टी को करनी पड़ती है लेकिन पड़ाई में उनका पूरा जो करिकुलम है उसमें भाग लेना पड़ेगा, उसमें जो बेसिक्स होती है भाशा से शुरू करते हैं जो बाकी टोका यह जो सांस्थत्य की है सभूए कि है यह हमारी सभान का नाम ही है अण fellowshipो कर यह को है तो सब्सक्रिक आख पर दचनес पड़ाई एक रास इसे माना जाता है लेकिन हमारा ध्यान अधिकतर फिलोलोजी पर ज्यादा रहता है तो वह इत्यास के पूरा गिर्द वही आता है जिए चार ट्रेक हैं अलग-अलग अभी तो एक है क्लाशिकल इंडियन इस्टडी का दूसरा है बुद्धियम भी पर सकते हैं इसरा है इस परीज का उसमें हिंदी और जो क्लाशिकल है उसमें संस्कृट पाली और यहां तक कि टिबती भाशा भी आती है फिर है तमिल का एक ट्रेक अबी हमने शुरूर हमारी यह शुरूर तो तमिल क्लासिकल तमिल और अगे तक पूं सकते हैं जहां भी जितनी भी उपर की प्राई होती है जिए और उसके अलाव हमारी यह तिबतन भाशा का भी एक सेक्षिन है और तिबतन इस्टडीज भी यहां पर पढ़ाई जाती है तो हमारे जो सुस्तान है वह एक एक एश जैसे पहले नाम बताया जै आज एशियन अफ्रिका इंसिट्यूट हमारे सुस्तान का नाम है तो उसमें बहुत सारी दुनिया की भाशाइं पढ़ाई जाती है और यह यह योरोप में एक बहुत बढ़ा सुस्तान है जहां जुनिया की अनिए पढ़ाई पढ़ाती है जहा लेकिन समस्तर टिकेट उसके लिए कोई मैश्याव से सारे 300 यूरो 6 महने के लगते हैं लेकिन उसमें चात्रों को आने जानी के सुविदा होते हैं ट्रेंट्रें टिकेट मिलता है जगरे तो वह सारे चीज़ें होती हैं जो उनको लाइब्रेजी काग वगेरा वगेरा सब क यहां नहीं है तो भारत के चात्रों के लिए हम तो यह कहिंगे कि आना चाहिए और बहुत अच्छी जगह है जी अच्छा बहुत से विश्विध्यालियों से आप फैकल्टी के रूप में भी जुड़े रहे हैं तो वहां की इस्टिया कितनी अलग है आपके विश्विध्या जी दूसरे विश्विध्यालर में एक तो यह है कि जैसे अगर आप मैं गेंत जाता हूं बेल्जियम में तो वहां वो बिभाग इतना बड़ा नहीं हो चूटा है वहां पर मुझे का जयनिजम और कुछी जिम बार्डरिंगा की भी होती है वाज बढ़ाई जाती है लेकिन उसका लेवल अलग है इतली में जो मेरे कलीगें वेनिस में वह बहुत अच्छे अच्छा संस्थाने वहां पर और उनके यहां भी सुगाएं बहुत अच्छी है और लग लग वो उनका में सेट वास्तव में सूफिजम पर है और जो इरान से लिए करके और भारत तक पूर पढ़ाएं जाता है यहां पर लेकिन वहारे संस्तान का भाग नहीं यह कई विश्ववज्व जालव में यह होता है कि मानव विज्ञान मानविकी और जो इंडोलोजी वह एक साथ रखे गए जैसे कि हाइजिल बर्ग में यहां पर है उनके यहां राज़ेती शास्त्र और दूसरे विश्वी इंडोलोजी और सब इक एक ही उसमें आते हैं यहकी उसका नामी साथेशन इंस्ट्इूट है तो उसमें आते हैं इसी तरह से ओस्षणों में हैं तो जो में डुर्वागे से स्टिति अच्छी नहीं है वहां लगता है कि वह पता नहीं प्संदान रहे कि नहीं रहेगा क्योंकि बहुत सारे संस्थान दुरुबागे से बंद होते जा रहे हैं जर्मानी में भी पिछले कुछ वर्सों में का प्रीवन मेरे रहते रहते हैं यहां पर 6-7 संस्थान बंद हो गया है वो फाइनिंसल प्रॉड्रम की वजह से और उपसला में भी ठीक है लेकिन वहां भी बहुत चोटा संस्तान है बहुत ही हमारा संस्तान तो बहुत बड़ा है हमारे यहां तो हम जो प्रॉकल्टीस नहीं को यह चाल पर है और वहां दिशाम में वहां तो यह की फडल तो आप दुना कर सकते हैं और फिर यह है कि हमारी यह जो ट्रैक है हमारे जो जिन्हान जिस तरफ रहता है वहां को कुछ और रहता है और जाधत डलिक्टे में काम करते हैं यह कुछ और कि कि नाम हमें भी शायद पहले लिया था मैं मित्र हैं और हम काम करो साथ और इसी तरह से प्रांस में हिसा . मेरे मित्र हिसा और कलीग धन्ह शाम शर्मा जी प्रोफ़ेसर बंध्र शाम शर्म संब क्सुटी बहुत अच्य सवएदा ईक पहले इतली में पढ़ाते थे वेनिस में आप वहां पर है और इसी तरह से दूसरे जगाए लाइदन भी है तो जगह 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 अलग लग चीजों पर लोगों का जान रहता है हमारे यहां जो काम होता है वो दूसरे जगाँ से थोड़ा अलग है फिर उपर से हमबर्ग एक बड़ा शहर है बहुत लिब्रल सहर है यहां पर तो एक और बार से लेक अच्छी है जान का लगों को खुशी होगी कि नेका कि सुवाचंद्र बहुत सब जर्मनी आये तो यहां रहे थे यहां अबर्ग में अट्लांटिक होटल में और कहते यह है कि जो नेशनल एंथम जो सब्सक्राइब यहां बहुत आतिहासिक महातों का तथ्य है जी जी और यहां जर्मन इंडियन एस्टोशेशन की भी उन्होंने ही स्थापना की थी अधिक सब्सक्राइब लेकिन अधिकतर बताते हैं उन्हीं सो चालीस और बेली के बीच तब नेतागी यहां पर रहे थे वाग्समें पर उसी समय जो नारा जो आता है जए हिंद का जो आपको मादूम पर भी विचार किया जाता है कि शायद उसकी शुरूमात यहीं से वी ह लेकिन अभी इस पस्ट नहीं है, इसकी इस पर शूद करना बाकी है, मगिलागी। साउस एशियन स्टडीज के लिए विश्य में कई विश्य विद्यालियों में पढ़ाने की वेवस्ता है, काफी कुछ आपने अभी पिछले जवाब में चीजें बताई हैं, तो आपका विभाग किस तरह से अलग है, कुछ आपने थोड़ी सी बाते बताई हैं कि यहाँ पर क कौन से स्टुडेंट्स आवेदन कर सकते हैं और इस कोर्स के अंतरगात क्या-क्या विश्य आते हैं जिनके साथ में अद्मिशन मिल सकता है और अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है जो लोग जानना चाहते हैं बहुत अहम प्रशन आपने पूछा यह बहुत जरूरी है वास है क्योंकि एक ही जैसा होगा जगह जगह तो फिर एक ही जगह चात्रों के तो मलब इतने चात्र तो हूंगे नहीं कि इंडोलोजी एक एक्जोटिक एक तरह से विशय है यहां के लिए तो हमारे यहां तो शुरुआ जैसे मैंने कहा कि भाशाओं से होती है और कोई भी कर सकता है लेकिन उसकी कुछ शर्त है शर्त यह है कि कोई भी विद्धार्थी जो भी यहां आता है जिस हमारे यहां पढ़ना चाहता है उसको भाशाएं आना बहुत जरूली है तो सारी चीज़ें भाशा के इंड़ गिर्द ही भूमती हैं हम बिलकुल जीरों से शुरू कर आपको सनस्क्रित का है अजरा अधर आपको संस्क्रित आती है तो बिलकुल आप और आठी हमारे सकते हैं और जिन ओसमें परमोत है तो कि यह यह एंघिख जरूली हुआ टिक लिए बिए यह जरूरी अब होता यह कि हम भार्षा से शुरू करते हैं और फिर आज जो दूसरे शेशी होती हैं जैसे काले मीगन चात्र को हर समेस्टर कम से कम एक साल में दो पेपर एक्स्रा लिखने पड़ते हैं वह च्छात्र और वहिविल नहीं होते हैं तो फॉड़े हैं भारत से तो बहुत ही अलग है तो यह चाहिटर ओरिंटेड श्टूडेंट और से देडिये और यह नहीं चलता है कि आपने जो किताब में लिखा है वो पड़ा और वही आगे कि वैसी चल्दा ऐसा नहीं है यहां पर चात्रों को यह सिखाए जाता है कि आपको सोचना कैसे है आपको स्वयम आर्गुमेंट करना है आपको प्रश्न करने हैं और फिर उसको अप्लाई करना है तो भाषा यह कैसा माध्य यहां तक की जो राजनीती में बाइलेक्ट्रों संबंद होते हैं यहां तक की जो वार्स होते हैं आपको मालूम है इस सो साथ के दशक में अमेरिका निगर भी अतनाम और जब वहां हुआ और दूसरे तो साथ एश्या बहुत अचानक बहुत महित्यपूर्ण हो गया और भ यहां तक बात है कि तो बहुत सारे सोर्स है यह आजकल अच्छी बात है कि सब कुछ उपलब है ओनलाइन जा सकते हैं www.uni-hemberg.de आप वैसे भी Google में कोई भी सर्च करेंगा University Hamburg या किसी भी दूसरे विश्व विश्व जालाइके लिए जर्मनी में हो यह उरोप में आराम से कर सकते सब कुछ ऑनलाइन उपलब है दूसरी बात अच्छी चीजे है जो सभी को शायद सम जाननी चाहिए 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 चाह सब्सक्राइब दूसरी बहुत है वरोप में लाफन है उपली करते है तहारम जीग करते हैं आप तो द克 उल जाननी प्रेम होस works, सैंजित स्रेय जेए लोगों कहीए बड़ें सढ़ करते तो उनकी अपनी वेबसाइड है और दफ्तर भी वहां भी लोग जा सकते हैं इसी तरह से मैक्समलर भवन है तो मैक्समलर भवन भी जो है काफी सूचना शायद दे सकते हैं यह चीज हो रहे है कि अगर जो भी चात्र यहां आता है अगर उसको जर्मन आती है तो वह बहुत बहुत बड़ा प्लस पॉइंट हो जाता है जो है रोज मर्रा के लिए और कम्यूट करने के लिए अगर आप जर्मन जानते हैं तो वह सुविदा रहेगी जहां हालंकि कम्यूट करने के लिए कोई ज्यादा दिक्कत नहीं कि अब अंग्रेजी में भी इन लोग उने जर्मनी में फ्रांस में जैसे अभी वही है फ्रांस में अप अंग्रेजी जादा नहीं देखेंगे जर्मनी में शुरू हो चुका है वह इसलिए क्योंकि हैंबर्ग खास करकेंबर्ग मेट्रोपोलेटियन शहर है और यहां एर बुस का भी जो आफिस आया और उनके फैट् पांच-छेसों तो कम अशी कम है तो इसलिए यह जरूरी है और फिर विदेशी बहुत हैं चानिज भी बहुत हैं अप्रूप से देशों के लोग भी हैं तो इसलिए हमबर्ग तो एक वास्तम में इसको का जाता है दे डूर अफ दे वाल्ट, टू दे वाल्ट, तू दुनि जर्मन शरकार ने वास्तम में विदेश शरकार ने विदेश मंत्राले ने कुछ कारेकरम शू किये हैं उसके अंतरगत भी बहुत सारे लोग अप्लाई कर सकते हैं इसी तरह से मैक्स-प्लंक इंसिक्यूट है जो बढ़े जो फैकल्टी जो अखेडमिस या है वो अप्लाई है ठीक है तो एक चीज मैं एक चीज रह गई उसको बता दूं कि प्रोसेस यह होता है कि आप जब वो अप्लाई करते हैं तो आपको अपने फॉर्म और सारे चीज़ें जो भी रिक्वाइड है वो भीजते हैं और खास करके बीए के लिए अगर कोई करता है बैचलर डिगर करता है तो वो उसमें थोड़ा प्रोसेस थोड़ा लंबा होता है और में के लिए अगर करते हैं तो उसका प्रोसेस थोड़ा चोटा होता है तो उसका उसका मतलब यह है कि जो एप बीए के लिए उसकी आइक्सेसिंग प्रोसेसिंग जो है वो यूनिवर्स्टी के कोई भी और PhD के लिए यह होता है कि आप डारेक्ट जो हैं प्रॉफेसर से बात की जिए वो प्रॉफेसर अगर उसके पास जगए खाली है और समय उतलब्ज है तो वह आ सकते हैं आप जाहता है कि आपको कम से कम 1200 यूरो जो है आपके पास होने चाहिए नहीं हमें तो या तो वह आपक या केसी को दूसरे संस्ता से आप ले सकते हैं अगर उपलब्ध है प्रोफेसर के पास यह जगह और कुछ एक्टे भी करते हैं कि जो आपको अगर प्राइवेट लिए अगर अपना फाइनेंस कर सकते हैं तब भी जो है प्रोफेसर अगर चाहे उनके पास जगह है और वो कि लेना है नहीं है और उनके इमेल सब आउनना है उपलाब दें इमेल से फॉन नमबर से सब उनना है यह तो बहुत ही मतलब एक तरह से ओपन कहा जाए कि व्यवस्था है सारी कुछ जिसके लिए बहुत ज्यादा इदर उधर बीच के लोगों से बात करनी की ज़रूरत नह है सीधे समें सब्सक्राइब ब rezreat नहीं वहां यहaам एक अच्छी बात यह है कि यहां शुट्षा के चेत्र में कोी भी जख़ नहीं आख यह जो अध्याका कोई बैजИा अक्व मखेल्ग ना चाहिए और पहला चोगी चीजीं करता है कोई या फिर कोई एडॉक लेबल एडॉक के रूप में काम कर रहा है जाए वो यह क्लासी पढ़ाता हो लेकिन वो जो क्लास है उस पर सिर्फ उसी अध्यापक का अधिकार होता है वो जो निर्ने ले लेगा उस निर्ने को कोई बदल नहीं सका और वो निर्ने इमांदारी से पर यूजी सी तो इसका मतलब है कि जो जो भी करी कुलम है जो भी चीजें उस वह सिर्फ डिपार्टमेंट और अध्यापक वास्ता में जो पढ़ाने वाला है वही निर्ने लेता है कि उससे क्या पढ़ाना है और कैसे बढ़ाना और कैसे वो अपने चात्रों को ट्रेंड कर सकता है तो यह बहुत बड़ी जिमेदारी है तो इसलिए एफिसेंट की बहुत महत्तों होना है तो तंत्रता अगर आपको चाहिए तो आपको उतनी ही ज्यादा जिमेदारी भी निवानी पढ़ती है यह दोनों चीजें एक दू और में सब्सक्राइए गत्ता में आएं आपकी नोक्री जात को किデ Knights विद्यार से आपकी केम्प्लेयन कर देगा तो वह देखिह वह सौइन्ट यह जाएगी जाएको तो दूसरी तरफ आपको नियंतरन चात्र कर रह major un Pues ok तो यह इस को रिलेशन बहुत जरूरी है और भारत में सब सिक्षा की सबसे बड़ी समस्या यही है कि वहां पर कोई भी किसी के प्रतिवी ना तो लोयल मुझे लगता है कोई आज कल जो भी मैं देखता हूं और नहीं जो है वो जिम्मेदारी कोई लेना चाहता है कि मैं सब की बात नहीं कर रहा हूं लेकिन अधिक आप सही कह रहे हैं तो नक्षब भविश्य में इन चात्रों के लिए आगे रोजगार की क्या संभावनाएं हैं अब देखें क्योंकि जो हमारे यहां पढ़ता है वो सिर्फ इंडोलोगी पढ़ता हूं हमसे दो विश्य उसने इंडोलोगी लेया तो वो सेटिंट्रेक जो है अगर मान लीजिए अगर वो एकनोमिक लेता है अर्थ शास्त्र लेता है यह लो लेता है यह खोचाल से इस आप अच्छा है लॉब भी बहुत अच्छा है या कंप्यूटर साइंस है कुछ ऐसे विशे अगर कोई लेता है तो उसका तो भाशे बहुत अच्छा है अगर अगर कोई चात्र सिर्फ भाशाओं तक सीमित रहता है तब भी तोड़ी बहुत चलता है खासकर के लिंग कि आप बहुत आगे बढ़ सकते हैं कि अगर आप सिर्फ इंड लोजी और जुश्री तरह के विशए यह पड़ते हैं जैसे जापान आनो जी अपने लेली इंड लोजी लेली आशे भी होते हैं कॉम्बिनेश इंड ही वहां पी संबहाव नहीं लेकिन वह संबहावने फिर कम होंगी क्योंकि वहां तो गिने चुने ही पद होते हैं जैसे अगर आप में का कर रहे हैं कि आप कल्चरल ट्रेनी बन गए या फिर आप प्रोफेसर बन गए टीचर बन गए या फिर आप जो हैं तहीं किसी किसी कमपनी के लशोल मैंने तो जो थाकार होते हैं वह बन गए या आप अनुवादह बहुत अच्छे अनुवादर का बन सकते हैं ऐसे ऐसा मेरा अपना है आपको साजेभोगा जानकर जर्मनी में जितनी भी फिल्म आती हैं हिंदी की फिल्म में आती हैं और उन्साब का जो करने वाली दोनों लड़कियां रही एक सब्सक्राइब में और गावी जो है वो को लौन में काम करती हैं दोनों ने हम से हम महारे यहां अपराई कुछ समय तक बढ़ा है किर सुन्या ने तो यहीं यम्मे किया और गावी ने कुछ समय तक यहां पढ़ाई की तो वो सब लोग करते हैं यहां पर उनके प्राकार है और है एक कंपणी है जो बड़ी सौफ्ट्वियर कंपणी जर्मनी की तो उसके भी जो बॉस थे पहले कभी मेरे खाल ची कुछ वर्सों पहले तक जर्मन थे वह तो वह भी हमारे यहां से गए थे ह तो अगर आप अच्छे चाथ रहें तो आप संभावनां बढ़ जाती है लेकिन अगर आप मीडियम लेवल के चाथ रहें तो वहां थोड़ी संभावनाई थोड़ी कम है और यह सच है कि हम इंडोलोजी को एकनोमिक्स या दूसरी विशें से जो जैसे कंप्यूटर साइंस हो गए उनसे नहीं जोड़े मतलब तुलना नहीं कर सकते क्या तो तुरंथ कभी ने-कभी जूब में ली जाती है इन्वाद के चेत्र में तो बहुत सारी संभावनाहिये और एक और चीज़ दो बढ़ाद जरूबाधिय है कि भार सबकर उस तरफ कम ज्ञान देती आं देन चाहिए कि वहां पर अच्छे सिच्छकों को ट्रेंड किया जाए जो विदेशों में पढ़ाएं जा करके कि ऐसे बहुत कम सिच्छक उपलब्द होते हैं जो साहिते भी जानते हैं संस्कृति में जिनका दखल होता है और वास्ताम में व्याकरण पर भी अपनी पकड़ रखते हैं कि यहां तो आप बिना व्याकरण के आप यहां किसी विदेशी को पढ़ा नहीं सकते हैं तो व्याकर भी बिदल सकता है अच्छा आपने अनेक मंचों से हिंडी के पक्ष में वातावरन बनाने के लिए प्रयास किये हैं बहुत सारे आपके वक्तावे और बहुत सारे कारिक्रम चले हैं तो कुछ उनके बारे में बताएं जी अच्छा सवाल है यहां हिंदी के लिए तो देखिए हम तो कामी इसलिए कर यहां पर इसका पर अरी रहे हैं और सबसे पहले तो यह है मुझे बहुत खुशी होती बताने में कि हम यहां पर जब मैं आया यहां पर 2003 में तो हमने शुरू किया था एक हिंदी इंकेंसिव क हिंदी गहन अधियन पाथक्रम शुरू किया था और वह आपकरम तब से वह चला आ रहा है और अभी तक जो है हर साल होता है इस बश्य साल भी यह पाया पिछले साल भी नहीं वह पायां तो करोना के वजे से नहीं ओंपाया है नहीं तो हमारी है रिजिस्टेशन बहुत है लेकिन दिक्कत यह थी कि लोग आप फीजिकली आना चाहते थी तो संभव नहीं था करोना के विजय से लेकिन उससे पहले हमारे कोर्स के बारे में भी तो बहुत स्थात्र शात्रों ने भाग लिया लगवग अभी तक जहां तक मुझे ज्यान है कि 673 बच्चे यह मैं उनकी बात कर रहा हूं जो हमारी यह चात्र नहीं है चैसो तीटर लोग उस पाठेक्रम के माध्यम से हिंदी सीख चुके हैं अच्छा यह मेरे लिए बड़ी गर्म की बाते बड़ी बाते क्योंकि जो चात्र नहीं है यह वो लोग है जो चात्र हैं उनकी संक्य तो अलग है वो तो उसको तो यहां नहीं बता रहा है लेकिन वो जो बिल्कुल इस कोर्स के माध्यम से जीन लोगों ने इंडी से कि एक तो यह दूसरी बात हम क्या करते हैं कि यहां पर अलग अलग तरा की कारेक्रम करते हैं जैसे अभी बीच अभी हमने 8 से 14 नवंबर को हमने इंजा वीक मनाया तो उसको भी हम बहुत सालों से चाटर प्रफोरमेंस करते हैं और बहुत सारी दूसरे अप्लिटी समारी होती लेक्शर्स होते हैं कविता पाथ होता है अनुआध भी करते हैं और एक और की जैसे अभी आने वाला विश्व देखिए का मेरे फेस्बुक वेब साइट पर अजर आप जाएगा तो वहां चाहटें करते हैं कुछी हिंदी दिवस्तिक निफटर फर हमारे चाहते हैं कि में पेशल् scanning से फॉर को इस उसमारे साद हैकंव और अपने ऊपके यह णिफ दोने को परब पर पड़ते हैं पिर वो ऐसी चीजें जैसे सरस्वती बंदना जैसी चीजें भी वो सीखते हैं, इंस्ट्रुमेंट भी कई एक्टिविटीज दिखाते हैं, खाने के संदर्म में भी बात होती है, ड्रेस, सारी पहनना वगेरा, सब चीजें में यूकरते हैं, क्योंकि सब भासा से जुड़ी ह हैं, जैसे आपने खाना बनाया, तो खाना बनाना है, तो उसके लिए क्या-क्या चीजें चाहिए, वो भी भासा से जुड़ी है, और कहीं दुखान पर जाकर के काम करना, एक चीजी है, और एक और महत्तपुन चीजें जो पूरे भारत के लोगों को मेरे काल से जानना चाह ही, कि 2014 के बाद इस बात को अश्या कुछ हुई है, कि लगवग योरोप में, कई जगों पर, कई देशों में, और कई एरपोर्ट पर, अब देवनागरी में लिखा जाने लगा है, अब हमारे स्वागत के बात है, हमारे स्वागत आएंगे, तो एरपोर्ट पर लिखा है, और हमने यहां म्यजिम, यहां जो म्यूजिम में, मुख्य मैं मुझ्यम वहां पर भी देवनागरी में लिख वाया, इसी तरह से बहुत बात दूसरी जगह यहां, पर बड़ी कंपनिया हैं, कई कंपनिया, अब उनोंने भी अपना अपने दरवाजे पर लिख दिया काफी गुमता हूं यूरोप में जाता हूं जगर जगर आलांकि भारत में बहुत तो यूरोप में बदलाव आया वास्तम वेल्जिम आप जाएंगे तो वहां भी एक नया एक नई दिशा मेली तो इस पर भी अमने यह हमने करी लोगों को लिखा आलांकि हमने शुरुआत हम रखा गया और पुल जो है जो यहां हमबर का जो बहुत ही महत्तों बिल्डिंग है जो फिल हार्मनी हार्मोनिका है उसके लिए वह रास्ता जाता है तो वह मलब संगीत और गांधी जी आप समल सकते हैं बहुत बड़ी बाते क्योंकि दुनिया के बड़ी बड़ी हस्तिय हिंऺ हैं तो वह इस तरह से काम हो रहा और ओंफ्रेंस होती हैं और भी हिंदी मैं बात होती है बहुत बद बड़ने लग गया थोड़ा है सोछ बड़ने लगत है लोग स्ल theorन temptedland कि हां वो जरूरी है तो यह हो रहा है और हमारे जो प्रयास है अनुवाद भी हम खूब कर रहे हैं काफी अनुवाद किये हैं जबूरी जी कि कई के विताओं का नुवाद हो चुका है इसी तरह से जो दूसरे मंगलेश दब्राहून है अब मेरा थोड़ा स्वार्तो है क्यों करते हैं मैं सोचता हूं कि जड़ूरी परतवाल की कविताओं का मने अनुवाद किया जर्मन में उन पर तो आलेक भी आए जै और इस तरह जी के कविताओं का नुवाद हो गया है दूसरे यह नहीं कि सिरुफ उत्राखंड के दूसरे भी जो जो जाना में प्रयाद शुक् आने वाले हिंदी विश्व हिंदी दिवस पर में बुला रहे हैं तो उनकी के विताओं का नुवाद होगा तो यह अलग मार्जम में जो पब्लिक तक पहुंचता है और हिंदी का प्रशार प्रसार हो रहा और दूसरी बात है कि फिल्म के मार्जम से हम लोग फिल्में भी दिखाते ही पिर हिंदी का प्रवाव जो है थोड़ा बढ़ रहा है प्रशार बढ़ रहा है वास्ता है अच्छा डॉक्टर राम प्रशाद भष्ची अंतरास्टी स्तर पर आपने भाशाओं के अंतर संबंधों पर कई महत्पून बीज वक्त वे दिये हैं जैसे 2017 में समका अधुनातन हिंदी कथा एवं उपन्यास साहित्य में स्त्री दलित आदिवासी एवं अल्क संख्यक विमर्ष और हिंदी एवं जर्मन कथा साहित्य में स्त्री चित्रण तो यह जो आपका लेखन और जो मंचों पर आपने शेयर किया तो कुछ उनके अनुभवी बताएं आ बारत में तो थोड़ा उसकी जो क्वालिटी है दुर्बागे से तोड़ी अलग रहती है और यहां यूरोप में उसकी अलग है तो काम मेरा जो मेरा जो शोध का विशा है मेरे शोध के जो दिल्चस्पी जिस चेत्र में है वो तो एक तो लोग साहिते में है और दूसरा इस जिस्त्री बीमार्स और दलिच शेतना जल बलिच बीमार्स और जो रास्टवाद की जो बात है यह अलग लग जो है और डिवीजन जो पार्टिशन ऑफ इंडिया यह सब कीजें हम पढ़ाते हैं यहां पर तो उसी के मातम से क्यों कि दिल्चस्पी है मेरी तो उस पर्म जगे भारत में तो बहुत सारी जगा अभी पिछले वर्स और इस वर्स तो पता नहीं कितने हो गए ऑँसे मिनार्स तो अच्छा ने कहीं विश्विध्याले बहुत अच्छा काम कर रहें भारत में लेकिन थोड़ा मुझे दुख इस बात का होता है कि वहां क्वालिकी पर खंधान दिया जाता है और यह तरह से होड मच गई है कि यह करना यह करना अब मुझे मालूम नहीं एक बार किसी ने यूजी सी के किसी मित्र ने वताया था कि डिशी सिस्टम हो गया भारत में और इसलिए कोई भी कुछ भी करता है तो यह वास्ता में हो रहा है लेकिन कुल मिलाकर मेरा जो अनुभव रहा और तो सभी साथियों को सादुबार देना चाहूंगा अविनंदन कंड़ चाहूंगा कि वो काम करते रहे हैं सिर्फ यह है कि हमको थोड़ा क्वालिटी पर ध्यान देना चाहिए जिए मुझे चीज और बहुत अच्छी लगी कि दक्षड में पर बहुत अच्छा काम हुई और लोग बाड़े उट्सा से काम कर रहें कहास करके करानाटका में मुझे लगा कि बहुत काम और अवास्का में वेलोगी कि टो उनका जो हींधी सी सम्मंद है और जो सम्झेदोंगना के साथ यह लोग काम करते हैं वो मुझे करनाठ ciudad में नह जैसे हमारे मित्र है राजकुमार जी अधर जाना में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं वहां बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इसी तरह से चौबे जी हैं जेवेंद्र चौबे हैं इसे बहुत अच्छा काम होता रहता हैं लोग मिलते रहते हैं काफी अच्छा काम करते हैं लोह तो कुछ बहुत सारे से जो कलेक्स हैं जो जिनके साथ मेरा लगातार काम चलता रहता है और हम लोग एक दूसरे की भी भड़त करते रहते हैं उन्द आए दूसरे से सीखते भी हैं तो मैं यह कहना चाहूंगा कि मेरा जो अनुभ रहा तो अच्छा भी था खराब भी था लेक में जो अनुभ रहता वो तो अलग है यरोप की बात है कि उरोप में आप यह आप कागज में जो लिखते हैं बिलकुल वही करते हैं और बिलकुल एक सच्छ टाइम होता है और उसमें उसका जो फॉर्मैट होता है वह और थोड़ी सी मुझे कमी खलती है बहारत में की वहां प्रस्णुत्र का सेशन होता ही नहीं है। अडरे यहां बिना प्रस्ण ओतर के सेशन के आपका लेक्ट हbacks ही नहीं है। यह बहुत बड़ा था सब्सक्राइब। यह तो बहुत बहुत भड़ी कमी है। हमार से यह अगर मैं किसी को भी बुलाओंगा तो तो कमसी कम 20-25 मिनट जो है तो यह आदा घंटा भी हम रख लेते प्रस्टनुतर के लिए क्योंकि प्रस्टनुतर में यह होता है कि जो चीज भूल जाता है जो वक्ता व्याच्छान में यह कुछ और चीज उसको पता नहीं होता है यह थोड़ी कि जो व्याच्छान था उसको सब कुछ पता है तो नहीं होता है तो इसलिए जो सुनने वाले ओडिन्स है उनका जो ग्यान है या उनकी दिल्शथ्पी है उनकी जो रुच्छी है अगर वह भी सामने आए तो बहुत बात है तो लेकिन भारत में वह जो एक दो तीन चारे से नंबर करके जो होता है तो थोड़ा उसमें सुधार हो बहुत अच्छा काम हो सकता है और एक ओपन सेशन से यह भी बात निकल के आती है नहीं कि आपने पेपर पढ़ा या अपनी बात कही वो लोगों तक पहुंची उनके सवालों से होता है कि उसको क्लियर करने में आपने को भी ज़्यादा क्लियर हो जाता है और अच्छा लगता है किलोग इतनी दिलकस्पी ले रहे हैं समझना चाहए और यह चीज और जो मुझे वहाँ दिखह भारत में जो आम तोर बगती है कि लोगों के हाठ में बिल्कुम साइड. इतनी हमारी शक्ति होती है कि मतलब सक्टाइस होती है कि आपको अपने इज़त करनी है जो सामने जो वक्ता है आपने बुलाया हो बूलना उसको सुनिये. नहीं सुनने आप बाहर जा सकते हैं. लेकिन अगर अगर अंदर ही आपका मोबाइल बज़ रहा है तो वो फिर उसमें एक फॉर्मेट में कुछ सुदार आएगा और जानकार लोग हैं, जयाता लोग हैं, जयानी लोग हैं भारत में. बहुत ऐसे लोग हैं तो बिल्कुल फराटे बिना पड़े ही बोलते हैं, यहां पर अधिकता लोग पड़ करके बोलते हैं. उसका कारण हैं कि यहां लोग बिल्कुल टू दा पॉइंक बात करना चाहते हैं, वो इधर उधर नहीं बटकना चाहते हैं. और बिल्कुल आपने सही मुद्धे पर उमली रख किया आपने. पिर अपने अपने का अनुबब बताई हैं, तो नहीं बताता हैं. जो फराटे वाले हैं, व पर यहां पर यह होता है कि आपका फॉर्मेट अपने का मतलब है 20 मिन और आपका थी के पांच मिन दस मिन पांच मिन वो पर निची हो जाता है, वो तो खैर आगर दिल्शस्पी है, जिश्प अगर व्याक्षान है तो अच्छा है, होना चाहिए लेकिन अगर सिर्फ इजर होगया जो ऑड़िन के उनको पहले ही सूचित कर दें कि इस पर होगा व्याख्या यह होगा, तो लोग कई लोग तो आते भी हैं पढ़कर कि आ सकते हैं और बात करते हैं और बच व्याख्यान जो है और दिल चसप जाता है, तो सार्तक वह जाता है जाए नहीं अई उसमें यह तरह से जो ज इस वारता होते बहुत चाहिता जि coalition का है कुछ एashed हुआ ऐ। यह मिवर्टक पास करके हंदी वालों मैंने मेरे और के जैसे जए उत्रकारः विश्व में वहां डिया तो तु तु अureप बाला है वहां का मेरा काम हुआ भाला और लुः चीज में होता या मुंबई सोशल साइंस के जो संस्तान है बहुत सारे ऐसी संस्तान है भारत में जो अंगरेजी में तो बहुत सिस्टम बदल वगला हुआ है यह सिर्फ कुष्द से हिंदी में हैं कि हुआ कि ठोली कमी है यह है प्रचार में इलेक्ट्रोनिक और प्रिंट माध्यम आपको कितनी प्रभावी लगते हैं यह बहुत प्रभावी है इसका एक छोटा सा उधारण आपको देना चाहूंगा कि साथ के दसक में बलकि पचास ही शुरू होता है जब सेकिंड वर्ल्ड वार खतम होता है उसके बाद यूरोप में लोगों की जो हाला थी आर्थी किस्तिती बहुत कम जोर थी और सामाजिक इस्तित स्तर पर भी बहुत बगटन था बहुत जादा और आपको याद होगा कि उस समय राज कुमारा सोरी राजतपूर की फिल्में आ रही थी जे तो श्री चारसो बीसू साथ के दि रूसी के माज़म से रूसी में ग्रीस में एक ऐसी स्तिती पैदा हो गई थी वो कोई मिड फिफ्टी जा सिक्स्टी की बात होई कि वहां पर उनकी सरकार को इतना डर लग जया था कि हिंदी फिल्में जो है उनके जो थियाटर का जो उनकी जो परंपरा है वो नस्त कर देग इसले उनकी वहां जो फिल्में थी वो राजकपूर की फिल्में वो कई हाफ़तों तक एक ठीटर में चल रही थी क्योंकि लोग इतने प्रवावित हो चुके थे और उसका प्रवाव यह हुआ कि लोगों ने आप चाये उनको कुछ और आता है नहीं आता है लेकिन वो जो देखते हैं, यह झालें तेखते हैं, यह जो भाशा का लोगों के इंट्रेक्शन होता है, जो भूड़ी होगों को सीखने को मिला, लोगों ने उसको जाना, उसके मादयम से ही वास्ता मेगे वह भी भारत आ रही है, यह कारण यह है, कि उसकी शक्ति है उसमाचार पत्र हैं, इस से क्रिंट अजनी गासे मैधे वजह से आउन-लाइन होने की वजह बहुत मदद मिली है और हम जैसे लोगों को भी बहुत मदद मिली है मैं जब पहले 2006-2008 में तक वहां भारत जाना पड़ता था कि हमें अगले वर्ष क्या पढ़ाना है उसकी तैयारी के लिए मुझे भारत जाना पड़ता था क्योंकि material इतना होता नहीं था यह तो लेकिन कि अगर मुझे कुछ भी चाहिए जैसे वह आमीर खान के जो सत्यमेव जयते जो प्रोग्राम आता था इसको भी हमारे साथर देखते हैं उसका हम विसलेशन करते हैं उससे हमें बहुत सारी चीजों का जान होता है सिर्फ भाशा नहीं बल्कि समाज में क्या-क्या हो रहा उ जानने को मिलता है और सीखने को मिलता है हमें जो बारत के बारे में जानना चाहिए उसके लिए हमें बहुत मदती है इलेक्ट्रोनिक मीडिया से और फिर हिंदी सीखने लिखने में भी देखिए वाट्सप पे आप देखते हैं कि लोग्तुरंत जो हैं लिख सकते हैं यह पहले उपलग नहीं थी और इससे लिपी को भी संबल मिला है इसका भी प्रचार हो रहा प्रसार हो रहा तो मुझे जरूर प्रसार बढ़ेगा लेकिन अगर भारत में ही लोग अगर अग्रेंजी दान और यह कहेंगे कि भई हम तो अंग्रेंजी सही काम हो जाएगा तो वो नहीं वो असंबव सी बात हो तो आप विदेशों को कैसे कह सकते हैं कि हम तो अंग्रेंजी बोलेंगे लेकिन आप आप हिंदी से किया। यह तो संबब नहीं है। अच्छा, next up, 2014 में आपने ओसलो विश्विद्याले नौर्मे में प्रोफेसर क्लाउज पीटर जोलर और उपसाला विश्विद्याले के प्रोफेसर हाइंज वेरनर वेसलर के साथ मद्य हिमाले की फेरी लोड को लेकर बहुत महतो कांग्शी परियोजना पर काम किया था। तो वो अनुवव आपका कैसा रहा था। कि यह तो अच्छा सवाला है यह मेरे जुमीर र मूल विश्वह वास्ताम में उस तरफ ले जाता है क्योंकि लोग साहित्य पर काफी लेक्शन आपकाल काम भी करता हूं लेक भी लिखे हैं जिक भी रहाओं तो यह बहुत अच्छा अच्छी प्रियोजना थी और हम देखन चाहते थे क्योंकि बात चल रही थी कि इस्त्री भी मर्सकी और पिरिदर इस्परीठ है उसकी बात हो रही तो वह बहुत अच्छा अच्छी परियोजना थी वह हमने प्रकाशित की उसका जो रिसर्च है शोद है वह प्रकाशित हो चुका है उपलफ अंग्रेजी में है अधि उनका काम मुख्यता पांडव पंड़ान पर है जो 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 है विलिकेशन है और वो करीबं दस बारा साल लगाता दिल्ली में रहें और उनका बहुत अच्छा संपर्क है गडवाल में लोगों से तो मुझसे भी है तो हम अच्छे दोस्त भी है और कलीक्स भी है तो यह कह त और अच्छा परणाम निकला इसी तरह से हमारी और भी परियोजना है जिस पर हम काम कर रहे हैं जैसे एक परियोजना है जो बहुत ही महत्पूर्ण है वैसे भारत के लिए और भारत में शाद लोगों को मालूम भी नहीं होगा कि हिंदी का पहला व्याकरान देवनागरी में क कि हिंदी व्याकर रहन भ्याकरन के परंपरा काई त्यास टू अफ हिस्ट्री ओफ ग्रमाटिकल ट्रैडिशन ऑफ हिंदी तो दिल्चफ पर है कि जो जलिके गए हूं बहुत पहले लिखे गए थे भारत में बहुत बाग में शुरूआ कुई है और एक और गिल्शस बात य युनिवर्सिटी अमेरिका में वो काम कर चुते हैं 1885 में केटलार उनका नाम था एक डच जर्मन स्पीकिंग आजमी था जो क्रिमिनल था यहां पर और डची इंडिया कंपनी के साथ वो भारत गया 1682 में लगवग बारत पहुंचता है और कहां पहुंचता है आप जानकर है रहान होंगे सूरत में तो सूरत से वो काम करता था और बाद में उसने हिंदुस्तानी सीखी और हिंदुस्तानी सीख करके वो इतना आजे बढ़के यह महत्तपून मुद्दा भी है वैसे क्यों जाहर देने की कोशिश की मानने की कोशिश की यह से बाग जया सुईदन चला गया फिर वहां ते वो इंडिया तो वहां पर यह होनी की वज़े से वह उसका बहुत अच्छा संबंध हो गया औरंगे से उस समें औरंगे सकता थी और उदर ते उसने फिर फार्शी भी सिकी त दोसता है कि फ्रेंश भी आती हो मुझे नहीं मालू लेकिन लेकिन भी उसको आती ती तो पहले लेकिन जैसे भारत में पहले मेटपून ती संस्कृट वज़े यहां लेकिन तो उसने पहला व्याकरान हिंडी में लेकिन वो जु ब्याकरान है वो 1689 में लिखा गया था और तो उसकी मैनिस्क्रिप्टी वो बाटिया जीनिये किसी तरह से खोजी वो 1850 में उनका थीसिस उस पर आया और बाद में उन्होंने वो मैनिस्क्रिप्ट को भी पुब्रेश किया अभी उस पर एक और थीसिस आया है बाद में तो मुझे नहीं लगता कि ज्यादा परिवर्तन पर थोड़ा परिवर्तन है कुछ जो नया थीसिस आया उस पर उसमें ये ज्यादा ध्यान जो है वो अरेविक फार्टी की तरफ गया है और जो दूसरा जो हिंगी का व्याकरण है और देवनगरी का परियोग जिसमें पहली बार हुआ है और मेरे खाल से अब तक की जानकार कि अनुसार तो पहला व्याकरण है वो 1703 और चार में लिखा गया था एक फ्रेंच मिस्नरी द्वारा अच्छा और वह भी सूरत में रहकर के लिखा गया तो समझ लीजे कि गुजरात क्यों इतना हाच विशाद जरूरी है और पहले से भी जरूरी रहा तो हिंदी वालां को तो सुक्रवजार होना चाहिए कि वहां गुजरात से हिंदी का बहुत प्रचार प्रचार हुआ है वास्तम में ताजीब की बात है कि गुजरात में सूरत में रहकर के ये दोनों लिखे गए और उसके और भी बहुत सारे काम हुई है तो उस व्याकरण पर उसको तो लोगो सब्सक्राइब करता इस पर और अभी मैं उस पर वो कर चुका हूं लेटिन से उसका जर्मन और एंग्लिश में लगवग दोती हाई काम कर चुका हूं और अलंकि लेटिन है थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल तो है लेकिन मदद लेता हूं कुछ लोगोंगी तो यह देखे है कि आने वाले वर्सों में काम जो है हिंदी में देखने को मिलीगा और अंग्रेजी में तो बहुत बढ़ाई आपको कि आप इतने नायक शेत्र खोज रहे हैं और में काम कर रहे हैं तो दॉक्टर बहुत कोविद नाइंटीन पैंडेमिक के परिप्रेक्ष में आप इंट सब जगह की स्थेटी इसकी वेज़े से प्रभावित है जी यह नहीं यह तो देखें हो सब हम लोग उसको भुगत रहें सारे लोग लगवग और हमारे तो पिछले दो बरसों से सारी क्लासेस ऑनलाइन ही हो रहे हैं हम तो जबकि मेरा अपना दफ्तर है अकेला बैढ़ता ह उन दफ्तर में फिर भी हमें अलावर नहीं है दफ्तर जाना इस समय से तो मेरी सला तो और सुझाव यही होगा कि सबसे पहले तो अपने आपको फिट रखना चाहिए और फिट रखने से देखे आप बहुत सोबागेशाली लोग है जो लोग भारत से हैं या भारत में रहत है तो आप जानकर हैरान होंगी कि पिछले वर्स से दो वर्सों से यहां उससे पहले लोग हल्दी को यहां बहुत कम लोग जानते थे परियोग करते ही नहीं थे हल्दी का आज की तारीख में कोई ऐसा प्रोड़क्त नहीं है जिसमें हल्दी नहों हल्दी का दूद, हल्दी ही जाए हल्दी की वियर हैं भी का डूली का पेस्ट रदी का पाउड़र हंदी इंका होडी की रोटी है क्या उटिकक केक कु था कि जू keine हरो ही धिक्र अक्षोली इतना फैल अपनी गाडियों पर भी लिखना शुरू कर दिया है, योगा, वो भी लिखा हुआ है, और जो, क्या कि नहीं है, आरवेड की प्रोड़क्त है, उनको भी, यहां बहुत लोग पैसा कमा रहे हैं उसके माध्यम से, मुझे ताज्यू होता है, भारत में लोग उसके टेलिविज कर रहे हैं संस्कृत पर, यह थोड़ा मतलब अविश्यस नहीं ऐसा लगता है, अगर आप अनुवात से ही काम चला रहे हैं, तो उसे हम तो बिल्गुल भी उसको गंबिर्ता से नहीं ले सकते, यहां तो कम से कम कोई गंबिर्ता से नहीं लेगा, तो मैं कहना यह चाहता हू करता हैं, परिवार जो है, वो यह एक मनोविख्यान, मनोचिक लिजवत का काम करती है भारत, आप जान लीजिए कि भारत का जो परिवार जो संस्राओन है, परिवारिग जश्टम है, फैंमिली सिस्टम, बहुत सशक्त, कम से कम मेरी जानकारी में अभी तक तो था, आब तो इस पर भी मैं एक परियोजना कर रहा हूं, कभी-कभी जब भाराता हूं, तो पुछ रिसर्च करता हूं. तो लेकिन यह है कि आप लोग बिलकुल मलव दोस्तों से बात करनी चाहिए, और संपर्क बढ़ाने चाहिए, रहने चाहिए, मिलना फिजिकल ही नहीं, आप ओन-लाइन आप बात कर सकते हैं, और एक आदत जरूर होनी चाहिए, कि आप अपना टाइम बिलकुल वो पढ़ाई पर ध्यान दे, उस तरफ अपना स्लॉट होना चाहिए, कि इस समय से, इस समय तक तो मेरे पढ़ाई के लिए मेरा डिवोटेड है, लेकिन हेल्थ के लिए भी बहुत जरूर ही है, यह निकि आप हेल्थ को जो है, इकनोर कर रहे हैं, वो नहीं होना चाहिए, और दूसरी, तीसरी वाज़ जो है, वो मुझे लगता है, आपको अपनी सुरक्षा का तो ख्याल रखना ही चाहिए, लेकिन आपकी जिम्टोमाइटिक कोई नाम की चीज़े, तो उसको भी रोकने के लिए हमारी सब की जिम्मेदारी है, कि हम ध्यान रखें कि हम कहां जा रहे हैं, इससे मिल रहे हैं, और हमारी जिम्मेदारी समाद के प्रति, करिवार के प्रति, अपनी सुयम के प्रति, उसको भी ध्यान में रखें, तो मुझे लगता अच्छा रहे हैं, और साथ में पढ़ाई तो नहीं चोने चीज़ें, पढ़ाई तो करने करते बना चाहिए, ओनलाइन बहुत सारी चीज़ें उपलब्द हो गई हैं, मैंने देखा भारत सरकार ने बहुत सारे पॉर्टल बना दिये हैं, और पुस्तकें ओनलाइन कर दिये हैं, आप नैशनल, मैं रिकाल सी कोई नैशनल ऐसा कुछ वेबसाइड है आपका, अभी मुझे ध्यान नहीं कि भारत सरकार की वेबसाइड है, उस पर करके आप बहुत सारी पुस्तकें डाउनलोड कर सकते हैं, इसी तरह से दूसरे पॉर्टल से खर सकते हैं, या फिर आजकर यूट्यूब हो गया है, तो आप इधर उदर की चीज़ें देखने के बजाए, ड़कुमेंटरी देख सक कि क्या चीजिए हैं भारत में, हमें पता भी नहीं था, इतनी सारी चीज़ें लेकिन बहुत सारी चीज़ें भारत में उपलब दें, जब तक एक चीज जरूर है, जब तक हम अपनी संस्कृति को, अपने समाज को, अपने परिवार को ही नहीं जानेंगे, तो बहार को हम सम आप सोबाव से काम की जिए और मज़ा इसमें यही है कि आप तो बहस सहबाजय साली है परिवार हैं इर्द गिर्ध इहां में आपको बतारों जिस शहर में मैं रह रहा हूं हमबर्ग में 45% प्रतिशत जो लो मतलब जो हाउसोल्ड है यहां पर 45% वो सिंगल हाउसोल्ड है तो आप सो सकते हैं कि आदमी अकेले रह करके क्या अलग इस्तिती हो जाती है और ऐसे परिस्ति में जब आपको बंद रहना है आउनलाई रहना है कि आप तो भारती परंपराएं वास्ता में बहुत दूर दूर दिस्ति से मेरे ख्याल से तयार हुई है यह लोकाओं को एक परिणाम है जिसे हम शायद इस पर जादा ध्यान नहीं देते हैं लेकिन देना है यह मेरे विचार से और अगर कभी भी कुछ सवाल भी होते हैं तो आप किसी से भी पूल सकते हैं आज कर लोग इतनी सुविदाएं हो गई कि लोग कुछ ना एक तो कोई ना कोई तो उत्तर दे गई लेकिन प्रियास बहुत जरूरी है जे जे तो डॉक्तर राम्त्रसाद पैंडेमिक के चलते बहुत नई चुनोतियों से जूज रहा है उसमें आपका ये मार्ग दर्शन बहुत बड़ी राहत की तरह है और बड़े खुले मन से आपने सारी चीजें डिसकस की है उतरा खंड के गड़वाल क्षेतर से शुरू ही आपकी शोध यात्रा बराबर को आपने इतना समय दिया इसके लिए हम बहुत आभारी हैं आपके बहुत दन्यवाद और मुझे खुशी कि आप ये कर रही हैं बहुत बहुत बड़ाई और बिलकुल शुब कामना है हमारी दन्यवाद जी थैंक्यू नमस्कार नमस्कार